तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि चाइना के डिप्लोमेसी और चाइना के विस्तारवाद नीति का एक बहुत बड़ा हिस्सा है डेट ट्रैप के नीति। मतलब कर्ज दो और उसके बाद कर्ज के जाल में फांस के उस देश को अपना शर्तों को मानने के लिए मजबूर कर दो। और दोस्तों, चाइना इस नीति में काफी हद तक कई सारे देशों के अंदर सफल भी हुआ और कई सारे देशों को सक्सेसफुली बर्बाद भी कर चुका है। एग्जाम्पल के रूप में हमारे दो पड़ोस के देशों को ही देख ले, जिनमें एक देश श्रीलंका तो संपूर्ण रूप से बर्बाद हो चुका है, जबकि दूसरा देश पाकिस्तान, उसका परिस्थिति तो श्रीलंका से भी भयंकर है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान सुधर नहीं रहा है। और दोस्तों, अब चाइना का तीसरा टारगेट भी भारत का पड़ोस वाला देश है। दोस्तों, इस बार चाइना Nepal को निशाने पे लिया है। रिपोर्ट के मुताबिक Nepal के अंदर चाइना अपना खुद का समर्थन वाला गवर्नमेंट चाहता है और दूसरी तरफ Nepal को कर्ज के जाल में फांसने के लिए बड़े बड़े सपना जहां पे दिखा रहा है, तो वहीं पे Nepal के आर्मी को भी एक तरीके से अपने घटिया दर्जे के हथियारों को दे के Nepal को कर्ज के जाल में फांसने का काम चाइना के द्वारा शुरू कर दिया गया है। बेसिकली दोस्तों, चाइना भारत के लगभग हर एक पड़ोसी देश में इसी तरीके का व्यवस्था चाहता है जो कि चाइना के पक्ष में हो और भारत के विपक्ष में हो, ताकि भारत को घेर सके और भारत को घुटने में ला सके। हालांकि चाइना के लिए ये मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन बन चुका है, लेकिन फिर भी चाइना का प्रयास बंद नहीं हुआ। और दोस्तों, इन प्रयासों के कारण बिना मतलब के ये भारत के पड़ोस में जो बसे देश है ये बर्बाद होते जा रहा है। और दोस्तों, मैं ये इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हाल ही के कुछ रिपोर्टों में दावा किया गया है कि Nepal के आर्मी के द्वारा भी अब चाइना से आर्मर्ड पर्सनल कैरियरों को हासिल किया गया और चाइना ने Nepal को एक ऐसा आर्मर्ड पर्सनल कैरियर चिपका दिया है जो कि बिना बैटल प्रूवन या फिर कहे तो बिना जांच पड़ताल किया हुआ हथियार है। दोस्तों, चाइना ऑलरेडी कई सारे एशियन और अफ्रीकन देशों को हथियार दे के उन देशों के मिलिट्री को संपूर्ण रूप से बर्बाद कर चुका है। और दोस्तों, अब ये बर्बादी का वारी है Nepal का। रिपोर्ट के मुताबिक बिना किसी टेंडर प्रोसेस के Nepal के द्वारा चाइना से बड़े मात्रा में एपीसी मतलब आर्मर्ड पर्सनल कैरियर और अन्य हथियारों को हासिल किया जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ बताया जा रहा है कि Nepal करीब करीब छह बिलियन डॉलर के हथियारों को चाइना से खरीदने को लेकर सोच विचार कर रहा है। अब दोस्तों, Nepal जैसे देश के लिए छह बिलियन डॉलर के हथियार खरीदना मतलब आप समझ सकते होंगे कि ये कितना बड़ा बात है। और Nepal की इकोनॉमी भी इतना बड़ा नहीं है कि वो एकत्रित रूप में छह बिलियन डॉलर के हथियारों को खरीद सके। अब दोस्तों, यहाँ पे माना जा रहा है कि ये कुछ और नहीं बल्कि चाइना के समर्थन वाले Nepal में जो गवर्नमेंट है उसी का ही चाइना को दिया गया एक तोहफा है, जिसके बदले में चाइना Nepal को और आसानी से डेट ट्रैप मतलब कर्ज के जाल में फांस सके। हालांकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो Nepal के बेड़े में जिन हथियारों को अब तक Nepal की तरफ से इस्तेमाल किया जाता था उनमें ज्यादातर हथियार भारतीय होता था, पर इस बार जिस तरीके से चाइना से बिना किसी टेंडर या बिना किसी बिडिंग प्रोसेस से हथियार खरीदा जा रहा है, इससे एक बात तो साफ है, तो इसमें कुछ ना कुछ झोल अवश्य है और इसमें चाइना के द्वारा Nepal के गवर्नमेंट को कुछ ना कुछ फायदा अवश्य पहुंचाया गया होगा। और दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी बताया जा रहा है कि एक बार एक फॉर्मल प्रोक्योरमेंट एग्रीमेंट के ऊपर हस्ताक्षर हो जाए और उसके बाद प्रोक्योरमेंट को शुरू कर दिया जाएगा। इनिशियली Nepal के द्वारा चाइना से करीबन 26 आर्मी पर्सनल कैरियर और बहत्तर टैक्टिकल व्हीकलों के साथ कुछ एमुनिशंस को परचेस करने का बात कहा गया है। अब दोस्तों, देखा जाए तो चाइना के द्वारा भारत के लगभग सभी पड़ोसी देशों को हथियारों का सप्लाई किया जा रहा है और इन देशों में चाइना के हथियारों के रेपुटेशन उतना खास नहीं है।
रिपोर्ट के मुताबिक चाइना अब तक श्रीलंका, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसे देशों को हथियार सप्लाई कर चुका है और अब Nepal को हथियार सप्लाई करने जा रहा है। इवन म्यांमार में भी बड़े मात्रा में चाइनीज हथियारों का इस्तेमाल हो रहा है और दोस्तों इनमें से ऐसा कोई भी देश नहीं है जो चाइनीज हथियारों से काफी अधिक खुश हो। एग्जाम्पल के रूप में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान दुनिया में सबसे अधिक चाइनीज हथियारों को इस्तेमाल करने वाला देश है और पाकिस्तान में जो चाइनीज हथियार है वो आए दिन कुछ ना कुछ खराबी का शिकार बनता है। चाइना के द्वारा सबसे बड़े मात्रा में चाइनीज एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जाता है और दोस्तों ये जो जे एफ सेवनटीन मतलब जंग फाइटर सेवनटीन एयरक्राफ्ट है, इसके तो ग्राउंडेड होने के खबर के बारे में आप लोगों को पता ही होगा और किस तरीके से एयरक्राफ्टों में क्रैक्स है और एयरक्राफ्टों की एक के बाद एक पार्ट खराब हो रहा है उसके बारे में भी मैं आप लोगों को कई सारे वीडियो में बता चुका हूँ। और दोस्तों इन एयरक्राफ्टों को म्यांमार की तरफ से भी खरीद के पछताया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक म्यांमार जिन एयरक्राफ्टों को हासिल किया है वो एयरक्राफ्ट भी ग्राउंडेड है और एयरक्राफ्टों में बड़े बड़े क्रैक्स और बड़े बड़े खामियां हैं जिसे कि चाइना की तरफ से जहां पे सॉल्व नहीं किया जा रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ पाकिस्तान की तरफ से अधिकारियों को तो भेजा गया था लेकिन पाकिस्तान का बस में नहीं रहा कि ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सके। और दोस्तों कई सारे देश चाइना के ड्रोनों को भी परचेज किया है और ड्रोन हवा में उड़ता कम है और क्रैश ज्यादा होता है। बाकी रहा चाइनीज टैंक, आर्टिलरी, इवन जहाजों का खबर तो आप लोगों को पता होगा कि चाइना से इन हथियारों को पाकिस्तान हासिल करने के बाद जब पहली बार अपने देश में टेस्ट करने गया था तभी यह हथियार फेल हो गया। दोस्तों चाइना के जो ड्रोन है वो पाकिस्तान के अंदर आने के बाद चाइना खुद ही उसके सर्विस नहीं कर रहा है और मजबूरन चाइना को इन ड्रोनों को छोड़ के पाकिस्तान को टर्किश ड्रोन परचेस करना पड़ा। और ऐसे में दोस्तों Nepal अगर इन सभी चीजों को जानने के बावजूद चाइना से हथियारों को परचेस कर रहा है तो सिंपली Nepal के तरफ से जानबूझ के चाइना को Nepal के अंदर घुसने का मौका दिया जा रहा है और अपने आप को जानबूझ के चाइना के चंगुल में फंसवाया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे अगर कोई टेंडर प्रोसेस जारी होता और उसे जीत के अगर चाइना के द्वारा हथियारों के डील को हासिल किया जाता तब भी हम लोग मान लेते कि चलो प्रोसेस के अंतर्गत हुआ है, लेकिन यहाँ पे कोई भी टेंडर प्रोसेस या किसी भी तरीके का कोई बिडिंग नहीं हुआ, बल्कि डायरेक्टली चाइना से छह बिलियन डॉलर के हथियारों को खरीदने का बात कहा जा रहा है, जो सिंपली दर्शा रहा है कि आने वाले कुछ सालों के अंदर Nepal अगर नहीं सुधरा तो उसका हालत भी पाकिस्तान और श्रीलंका के जैसा हो सकता है। और दोस्तों ये भारत के लिए बड़ा चिंता का विषय हो सकता है क्योंकि पाकिस्तान के साथ तो ऑलरेडी हॉस्टाइल बॉर्डर था और श्रीलंका भारत के साथ लैंड बॉर्डर शेयर नहीं करता बल्कि समुद्री बॉर्डर है, लेकिन Nepal एक ऐसा देश है जो तीनों तरफ से भारत से घिरा हुआ है और भारत के साथ काफी क्लोज रिलेशनशिप भी रखता है और दोनों देशों के बीच में बॉर्डर में भी कोई टेंशन नहीं है और दोनों देशों के बीच में बॉर्डर में आने जाने का भी उस तरीके से कोई बाधा नहीं है। और ऐसे में Nepal के अंदर अगर एंटी इंडिया सेंटीमेंट चाइना की तरफ से बनाया जाता है या चाइना Nepal को भारत के खिलाफ इस्तेमाल करने का इरादा बनाता है तो ये भारत को काफी डेंट पहुंचा सकता है।